मेरठ और मुजफ्फरनगर पुलिस को एक बड़ी कामयाबी हासिल हुई, जहां पुलिस ने प्रदेश के कई जिलों की पुलिस के लिए सिरदर्द बने Gangs of Apache का पर्दाफाश किया। पुलिस ने इस गिरोह के चार बदमाशों को गिरफ्तार किया। आरोपियों को गिरफ्तार करते हुए पुलिस ने मेरठ और मुजफ्फरनगर में हुई लूट की कई घटनाओं का खुलासा किया है। खास बात यह है कि यह गिरोह सिर्फ अपाचे बाइक लूट की घटनाओं को अंजाम देता था। वहीं एडीजी प्रशांत कुमार ने बताया कि गिरोह के दो सदस्य भी फरार हैं, जिन पर पच्चीस हजार का इनाम घोषित किया गया। पकड़े गए बदमाशों के पास से बीस हजार की नकदी, सौ ग्राम सोना, पाँच किलो चांदी, दो अपाचे बाइक, एक सैंट्रो कार, एक पिस्टल और दो तमंचे सहित भारी मात्रा में कारतूस भी बरामद किए गए। साथ ही एडीजी ने बताया कि पकड़े गए सभी बदमाश बेहद शातिर हैं, जो मेरठ और मुजफ्फरनगर सहित अब तक कई जनपदों में लूट और डकैती की दर्जनों घटनाओं को अंजाम दे चुके हैं। खास बात यह है कि आरोपी जहां घटना को अंजाम देने के लिए तेज दौड़ने वाली अपाचे बाइक का प्रयोग करते थे, वहीं उनके निशाने पर पेट्रोल पंप, गैस गोदाम, मित्र बैंक के एजेंट, देहात में स्थित ज्वेलर्स आदि रहते थे।
मुजफ्फरनगर और मेरठ पुलिस ने संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए मेरठ ने चार और मुजफ्फरनगर ने दो लुटेरों की गिरफ्तारी की है। लगभग दस घटनाओं को अंजाम दिया था। ये छोटी मोटी लूट और इनका जो मेन शिकार होता था वो देहात क्षेत्र के ज्वेलरी शॉप, जो माइक्रो फाइनेंस कंपनी के जो सेंटर होते हैं वहाँ, या देहात क्षेत्र में जो कलेक्शन एजेंट्स होते हैं, या पेट्रोल पंप है देहात क्षेत्र में, वो हुआ करता था। और दो घटनाओं में इन लोगों ने लूट में सफल नहीं होने पे व्यापारियों को गोली भी मारी थी। इनका बहुत लंबा इतिहास है और इसमें से एक व्यक्ति पेट्रोल पंप लूट मामले में पचास हजार का इनामी भी पूर्व में रह चुका है।
आपको बता दें कि मुजफ्फरनगर के जानसठ में बाइक सवार बदमाशों ने बबलू सैनी की खुशी ज्वेलर्स की शॉप में लूट करते हुए लाखों रुपए का सोना चांदी लूट लिया था, जिसके बाद से मेरठ और मुजफ्फरनगर जनपद की पुलिस बदमाशों की तलाश में जुटी थी। इस कड़ी में मेरठ जनपद की सर्विलांस सेल और परीक्षितगढ़ पुलिस ने संयुक्त प्रयास करते हुए मेरठ के रहने वाले चार बदमाशों को धर दबोचा। आरोपियों के नाम सलमान उर्फ राजा निवासी इंचौली, विशाल निवासी परीक्षितगढ़, सुल्तान निवासी बक्सर और हारून निवासी इंचौली बताए जा रहे हैं। इनमें से सलमान पचास हजार का इनामी बदमाश है। फिलहाल गिरोह सरगना चांद और उसका साथी अंकुश फरार है, जिनके ऊपर पच्चीस पच्चीस हजार का इनाम घोषित किया गया है। इसी के साथ बदमाशों को गिरफ्तार करने वाली पुलिस टीम को पचास हजार रुपए का इनाम दिया जा रहा है। Punjab Kesari टीवी के लिए मेरठ से आदिल रहमान की रिपोर्ट।